अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे और आप सब बच्चों का सही से जा रहा होगा। प्यारे बच्चों, आज हम जो चैप्टर पढ़ रहे हैं मिनरल्स एंड एनर्जी रिसोर्स, इसकी हम एक एग्ज़ाम प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस हम यहाँ पे देखेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे जो पहला क्वेश्चन है, ठीक है ना, differentiate between a ferrous mineral, ठीक है, फ्रॉम नॉन फेरियस मिनरल। पहला क्वेश्चन जो यहाँ पे है, that is difference between और differentiate between a ferrous mineral from non ferrous. Ferrous को नॉन फेरियस से डिफरेंशिएट करना है। फेरियस क्या होता है, नॉन फेरियस क्या होता है। चलो ठीक है बच्चों, आपने ये पढ़ा है तो बिल्कुल इजी है। अगर हम फेरियस की बात करते हैं, फेरियस, ठीक है ना, फेरियस में क्या होता है, फेरियस में आयरन कंटेंट होता है, ठीक है ना। लाइक अगर हम फिर एग्जांपल देंगे, आयरन ओर की एग्जांपल देंगे, निकल की एग्जांपल देंगे, ठीक है, कोबाल्ट की एग्जांपल देंगे, मैग्नीज की एग्जांपल देंगे। डियर स्टूडेंट्स, ये हैं फेरियस। अगर हम नॉन फेरियस की बात करते हैं, नॉन फेरियस में आयरन नहीं मौजूद होता है। युस ज़न नॉन फेरियस आसान अत मज आयरन आसान कहें। फॉर एग्जाम्पल कॉपर, ठीक है, ये नॉन फेरियस में आ जाता है। फॉर एग्जाम्पल टिन, मेटल है मगर नॉन फेरियस है, ठीक है। For example dear students bauxite, जिसे हम अल्मोनियम, बॉक्साइट जो और है इसे हम अल्मोनियम हासिल करते हैं। गेटिंग माय पॉइंट। उसके बाद अगर हम लेड की बात करेंगे, ये भी नॉन फेरियस मिनरल है। डिफरेंस तो यही है कि आयरन कंटेंट फेरियस और जो नॉन फेरियस होता है इसमें आयरन कंटेंट नहीं होता है, ठीक है बच्चों। अब उसके बाद ये पढ़ा है हमने, ये ये एग्जाम प्रैक्टिस का पहला पार्ट था। अब दूसरा पार्ट हम देखते हैं। हमें बताना है कि important important centres important centres of bauxite, in India, bauxite deposits in India. देखिए बच्चों, दूसरा सवाल जो यहाँ पे है, दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो ये है यहाँ पे, वो है कि इंडिया में हमें बताना है कि बॉक्साइट के डिपॉजिट्स कहाँ कहाँ पे हैं। ठीक है, जैसे कि लीडिंग प्रोड्यूसर इंडिया में जो बॉक्साइट का लीडिंग प्रोड्यूसर है वो है उड़ीसा। अब डिपॉजिट्स कहाँ कहाँ पे हैं, कल एग्जाम में आपसे ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि आपने बॉक्साइट के बारे में पढ़ा है, वो और है जिसे हम एल्युमिनियम हासिल करते हैं, तो बाकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में भी आपने पढ़ा, फिर एल्युमिनियम की प्रॉपर्टीज़ के बारे में। यहाँ पे हमें डिपॉजिट्स के बारे में डिस्कस करना है। डियर स्टूडेंट्स, अगर हम अमरकंटक, अमरकंटक प्लेटू, अमरकंटक प्लेटू की अगर हम बात करेंगे, या हिल्स हैं मेकाल, मेकाल हिल्स, ठीक है, या अगर हम बात करेंगे बिलासपुर, ठीक है बच्चों, बिलासपुर कटनी, बिलासपुर कटनी, ये कुछ मेन एरियाज हैं प्यारे बच्चों, ये कुछ मेन एरियाज हैं जहां पे बॉक्साइट के डिपॉजिट्स इंडिया में पाए जाते हैं, जैसे कि अमरकंटक प्लेटू है, मेकाल हिल्स हैं, या बिलासपुर कटनी है। प्यारे बच्चों, ये ऐसे सेंटर्स हैं जहां पे बॉक्साइट डिपॉजिट्स पाए जाते हैं। ठीक है, उसके बाद तीसरा पार्ट, आपको one use, one use of limestone, ये सेडिमेंट्री रॉक है डियर स्टूडेंट्स, है ना, ये रॉक मिनरल है। लाइमस्टोन के बारे में हमने पढ़ा है, ठीक है, तो आपको बताना है dear students, one use of limestone, one use of limestone. जैसे कि अगर हम वन यूज, एक इसका यूज बताएंगे, इसके बहुत सारे यूजेस हैं, एक यूज हमें बताना है। डियर स्टूडेंट्स, हम कह सकते हैं कि it is basic raw material, it is the, इसका यूज है, it is the basic raw material. प्यारे बच्चों, क्या है ये जो लाइमस्टोन है, ये बेसिक रॉ मटेरियल है, किसके लिए? For the manufacture of cement. ठीक है, हो गया ये भी कंप्लीट। यहां पे एक यूज बताना है हमें, वो यू, किसका यूज बताना है? लाइमस्टोन का। लाइमस्टोन रॉक मिनरल है, सेडिमेंट्री रॉक है, ठीक है ना। इसमें कैल्शियम, वो आप जानते हैं कैल्शियम कार्बोनेट होता है इसमें, या मैग्नीशियम कार्बोनेट्स होते हैं इसमें, ठीक है बच्चों। यहाँ पे एक यूज हमें बताना है, जो लाइमस्टोन है, जो ये रॉक मिनरल है, जो ये सेडिमेंट्री रॉक है, इसका एक यूज हमें बताना है। वो हमने यहाँ पे मेंशन किया कि ये एक बेसिक रॉ मटेरियल है जिसे हम इस्तेमाल में लाते हैं, किसके लिए? For the manufacture of cement, for the manufacture of cement.
अच्छा चलो यहाँ पे और एक हम बात करते हैं, ठीक। यहाँ पे ये क्वेश्चन, दो तीन क्वेश्चन थे यहाँ पे, तो वो डिस्कस हुए। उसके बाद अगर हम यहाँ पे आते हैं और एक, अगर हम ट्रू फॉल्स की बात करेंगे, पार्ट नंबर सेकंड, ये था पार्ट फर्स्ट जिसमें हमने कुछ दो तीन क्वेश्चन हमने डिस्कस किए। अगर हम पार्ट सेकंड की बात करेंगे, पार्ट सेकंड में हम देखेंगे ट्रू फॉल्स, ठीक है। क्या डिस्कस करेंगे? ट्रू फॉल्स। अच्छा चलो सबसे पहले जो पहला पार्ट है, cobalt is a non ferrous mineral. हमें यहां पे बताना है, मैंने लिखा यहां पे जो पहला स्टेटमेंट है that is cobalt is a non ferrous mineral. जो कोबाल्ट है डियर स्टूडेंट्स वो नॉन फेरियस मिनरल है। नॉन फेरियस है नहीं, जो कोबाल्ट है वो फेरियस मिनरल है, तो यहां पे ये फॉल्स है। अगर होता यहां पे cobalt is a ferrous mineral तो ट्रू था, मगर यहां पे इसने लिखा है जो पहला स्टेटमेंट है cobalt is a non ferrous mineral. जो कोबाल्ट क्या है ये नॉन फेरियस मिनरल है, नहीं, ये फॉल्स है। डियर स्टूडेंट्स ये था पहला स्टेटमेंट। तो आपने यहाँ पे क्या देखा, यहाँ पे हमने इसका स्टेटमेंट में लिखा फॉल्स। अच्छा अगर हम दूसरे पार्ट पे आ जाते हैं, जो दूसरा पार्ट है, अगर हम दूसरे पार्ट पे आ जाते हैं, India has, India has sufficient और adequate sufficient reserves of non ferrous minerals. ये दूसरा स्टेटमेंट है डियर स्टूडेंट्स, ये दूसरा स्टेटमेंट है। That is जो हमारी कंट्री इंडिया है, इंडिया में सफिशिएंट रिजर्व्स पाए जाते हैं, सफिशिएंट रिजर्व्स, रिजर्व्स मौजूद हैं किसके? नॉन फेरियस मिनरल्स की, नॉन फेरियस मिनरल्स की। अगर हम नॉन फेरियस मिनरल्स की बात करेंगे, यहाँ पे few reserves of non ferrous minerals पाए जाते हैं जो कि उतने ज्यादा एडुकेट नहीं है, जो कि उतने ज्यादा सफिशिएंट नहीं है। तो यहाँ पे जो ये है, ये स्टेटमेंट, ये क्या, ये कौन सा स्टेटमेंट है? ये फॉल्स स्टेटमेंट है, सफिशिएंट नहीं है, यहाँ पे फ्यू रिजर्व्स हैं इंडिया, यहाँ पे ये भी, ये स्टेटमेंट भी फॉल्स है। अगर होता यहाँ पे स्टेटमेंट ऐसे होता है India has few reserves of non ferrous minerals तो ये ट्रू था, मगर यहाँ पे स्टेटमेंट थोड़ा डिफरेंट है। यहाँ पे स्टेटमेंट है India has sufficient reserves of non ferrous minerals, it is false, it is false. Dear students ये दूसरा स्टेटमेंट था जिस पे हमने फॉल्स डाल दिया, ठीक है ना। उसके बाद तीसरा स्टेटमेंट रॉक मिनरल्स, ठीक है, रॉक मिनरल्स याद रखना, rock minerals like limestone, like limestone, it is found in, it is found in metamorphic rocks, it is found in metamorphic rocks. तो अभी हम पढ़ रहे थे कि अभी मैं बोल रहा था इससे पहले कि जब मैंने कहा कि रॉक मिनरल लाइमस्टोन के बारे में, वो सेडिमेंट्री रॉक्स में पाया जाता है, मगर स्टेटमेंट यहाँ पे है जो रॉक मिनरल लाइक लाइमस्टोन है, it is found in, it is associated with metamorphic rocks. तो डियर स्टूडेंट्स, तो आपका इस स्टेटमेंट पे क्या आएगा? इस स्टेटमेंट पे जो ये स्टेटमेंट है इस पे भी फॉल्स आएगा, इस पे भी फॉल्स आएगा। उसके बाद और एक पॉइंट हम यहाँ पे लास्ट पॉइंट डिस्कस करने वाले हैं, that is working in mines, that is working in mines increases the risk of respi risk of respiratory tract disorders. Dear students, जब हमने हैजार्ड्स ऑफ माइनिंग डिस्कस किया था तो वहां पे हमने कहा था, वहां पे हमने बोला था कि जो काम करने वाले हैं, माइनर्स में काम करने वाले हैं, माइनर्स हैं, उनको खतरा रहता है, वहां पे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट डिजीजेस का खतरा रहता है या पल्मोनरी डिसऑर्डर्स का खतरा रहता है। क्या ये ट्रू है या फॉल्स है? क्या ये जो ये स्टेटमेंट है working in mines increases the risk of respiratory tract diseases. Dear students, जहां तक इस स्टेटमेंट का ताल्लुक है, ये स्टेटमेंट ट्रू है। ये था हमारा आज का जो हमने लिया था आज एग्जाम प्रैक्टिस, जिसमें हमने कुछ क्वेश्चंस डिस्कस किए थे और कुछ स्टेटमेंट्स को डिस्कस किया, जिसमें हमने देखना था ट्रू कौन सा है और फॉल्स कौन सा है। ये था आज का टॉपिक। तो मिलते हैं डियर स्टूडेंट्स अगले टॉपिक में, अगले लेक्चर में। तब तक खुदा हाफिज, अस्सलामु अलैकुम।